मद्रासाई कोट ने तलाक के केस की सुनवाई के दोरान कहा पती के रहते पत्मी का मंगाल सूत उतारना पती के साथ मांसिक प्रूलता है मामले की सुनवाई करते हुए जस्टिस M. वैलुमनी और जस्टिस S. सौंथर की खंड़ पीट ने कहा किसी भी हिंदू महिला के गले में मंगल सूत एक पबित्र चीज है जो विवाहत जीवन की निरंतरता का प्रूलता है और उसे पती के मुझ्तिव के बाद ही हटाया जाता है इसलिए पती के जीवित रहते पत्नी का खुद से मंगल सूत को अलग करना पती के साथ मानसिक पूलता है क्योंकि ऐसा करने से पत्ती की भावना को ठेश पहुंचती है बेंच ने साब कहा ये सामन समझ की बात है कि दुनिया के एसेस्चे में होने वाले विवास हमारों में मंगल सूत बानना एक आवश्य कनुष्ठान है कोई भी हिंदू मैला अपने पती के जीवन काल में किसी भी हालत में खुद से मंगल सूत नहीं हटाएगी मैला ने कोट के सामने बात सूकारी जो उसने मंगल सूत को हटा दिया था और बैंक लपर में रख दिया है इस मामले में कोट ने पती की तलाग के आज़ी को मंजूई दे दी है दसल चिनने के एरोडिस्ट मेडिकल कॉलेज के प्रफेसर सी सिउ कुमार ने लोकल फैमली कोट के आदेश को मदरास हाई कोट में चुनौती दी थी उन्होंने फैमली कोट के उस आदेश को चुनौती दी जिसने उन्होंने तलाग दिने से मना कर दिया था